प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम अंक जगत कक्षा चार की कार्यपुस्तिका के दिन पंद्रह के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। यहाँ पर क्या दिया गया है, इसमें क्या प्रश्न है, यहाँ पर दो फूल दे रखे हैं, ठीक है, और प्रत्येक फूल में पांच पांच पत्तियां हैं। ऐसे समझ लीजिए, ये फूल समझ लीजिए या टहनी समझ लीजिए, इनमें पांच पांच पत्ते हैं, ठीक है। तो पाँच प्लस पाँच कितने होंगे, दस, और दो गुणा पाँच भी कितने होंगे, दस ही होंगे। अब ऐसे ही आप देखिए इस सवाल को, ख को, यहाँ पर क्या है, इसमें दो को पाँच बार जोड़ा गया है, दस आएगा, और पाँच गुणा दो ये भी दस आएगा। मतलब क्या है कि यहाँ पर कि जब हम बार बार किसी संख्या को जोड़ते हैं तो वो गुणा की प्रक्रिया कहलाती है। जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पर बार बार दो को जोड़ा गया है, तो बार बार जब जोड़ते हैं तो वो जोड़ने पर थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, इसलिए हम छोटी प्रक्रिया को अपनाते हैं, यानी हम गुणा को अपनाते हैं, ठीक है। मान लीजिए हम तीन को तीन बार जोड़ते हैं तब भी उत्तर नौ ही आएगा, हम तीन को तीन से गुणा करते हैं तब भी उत्तर नौ ही आएगा, ठीक है। जितनी बार जोड़ा जाता है उतने से ही गुणा कर दीजिए उस संख्या को, ठीक है। जैसे यहाँ दो को पाँच बार जोड़ा गया है तो दो को गुणा कर दीजिए पाँच से, तो आपका उत्तर तब भी दस ही आएगा। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। गह प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पाँच गुना आठ के बराबर है, ठीक है। पाँच गुना आठ का मतलब है कि आप पाँच की या तो आठ बार, पाँच को आठ बार जोड़ दीजिए, ये मतलब हो सकता है आठ बार लिखेंगे, चार बार हमने लिख दिया और आगे लिख लेना, ठीक है। पाँच को आठ बार जोड़ दीजिए, ये भी मतलब हो सकता है पाँच गुना आठ का, और फिर आठ गुना पाँच का ये भी मतलब हो सकता है कि आप आठ को पाँच बार जोड़ दीजिए, या तो पाँच को आठ बार या फिर आठ को पाँच बार जोड़ दीजिए, ठीक है। ये हमारा उत्तर है, यही इसमें दे रखा है, तो विकल्प बी इसका सही है। गुणा की प्रक्रिया का मतलब होता है बार बार जोड़ना, ठीक है। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को। प्रवीण ने पानी से पांच कटोरे भरे, प्रत्येक कटोरे में उसने चार मछलियां डाली, उसने सभी कटोरों में कुल कितनी मछलियां डाली हैं? हमें पता है कि एक कटोरे में मछली कितनी डाली उसने, चार। कटोरे कितने हैं, पाँच हैं, तो हम क्या करेंगे, चार की गुणा कर देंगे पाँच से, ठीक है। तो एक कटोरे में चार मछली, तो पाँच कटोरे में कितनी मछलियाँ आएंगी, पाँच गुणा चार यानी कि बीस, पाँच चौक बीस, तो यानी कि बीस मछलियाँ उसमें आएंगी। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को। एक पुस्तक में चौंसठ पेज है, तो ऐसे आठ पुस्तकों में कुल कितने पेज होंगे? जब एक का मूल्य दे रखता दे के रखता है, एक वस्तु में कोई मूल्य दे देता है या किताब में पेज दे दिए, कुछ भी ऐसे दे सकता है, एक चीज़ के बारे में दे रखा होता है और ज़्यादा चीज़ों के बारे में पूछता है, तो वहाँ पर हमें गुणा ही करनी होती है। एक पुस्तक में पेज चौंसठ, तो आठ पुस्तकों में कितने पेज होंगे, चौंसठ को आठ से गुणा कर दीजिए। जब चौंसठ को आप आठ से गुणा करेंगे, ऊपर नीचे रख करके कर लीजिए, आपका आएगा पाँच सौ बारह। तो पाँच सौ बारह पेज होंगे आठ पुस्तकों में।
अब देखते हैं हम अपने लास्ट प्रश्न को इसमें। तो एक बॉक्स में एक सौ चवालीस साबुन है। एक व्यापारी ऐसे तीन बक्से खरीदता है। व्यापारी ने कुल कितने साबुन खरीदे? हमें पता है एक बॉक्स का दे रखा है और तीन का पूछा है, तो यहाँ पर भी गुणाई होनी है। एक बॉक्स में साबुन कितने? एक सौ चवालीस। तब तीन बॉक्स में साबुन कितने होंगे? एक सौ चवालीस की तीन से गुणा कर दीजिए। गुणा करेंगे तो कितना आएगा? चार सौ बत्तीस। ठीक है, तो चार सौ बत्तीस हमारा उत्तर आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हमने दिवस पंद्रह के अभ्यास प्रश्नों को हल किया है। धन्यवाद प्यारे बच्चों।